बिहार में महागठबंधन के विधायकों के पाला बदलने के बाद सियासत गर्मा गई है, जहां आरजेडी और कांग्रेस भाजपा पर विधायकों को तोड़ने का आरोप लगा रही है, वहीं भाजपा भी अब हमलावर हो गई है। बिहार के उप मुख्यमंत्री नेता vijay kumar sinha ने तेजस्वी यादव पर हमला बोला है। vijay kumar sinha ने कहा कि बहुत कह रहे थे खेला करेंगे, अब क्या हुआ? हमने कहा था ना कि ज्यादा खेला खेला मत कीजिए, नहीं तो झमेला में पड़ जाइएगा। उन्होंने कहा कि बड़ा खिलाड़ी बन रहे थे, अब लीजिए झमेला। शुरुआत किए राजद के लोग, गायब कर रहे थे, खरीद फरोख्त का ऑफर दे रहे थे, अब बयानबाजी कर रहे हैं।
सुशासन स्थापित करने का माननीय मुख्यमंत्री जी का जो संकल्प है और देश के माननीय प्रधानमंत्री जी श्रद्धेय अटल बिहारी वाजपेयी जी या देश के प्रधानमंत्री माननीय नरेंद्र मोदी जी, हमेशा सुशासन स्थापित करना, भ्रष्टाचार मुक्त बिहार बनाना, ये संकल्प को मुख्यमंत्री जी भी भ्रष्टाचार पर जीरो टॉलरेंस और कानून का राज स्थापित करने का, जनता के प्रति ये वचनबद्धता को स्थापित करने के लिए जो कानून आ रहा है, यह राज्य की जनताओं के हित में है और इस कानून से बिहार के अंदर जनता भय मुक्त पूरी तरह से रहेगी और अपराधी माफियाओं का बोलबाला समाप्त होगा।
बागी विधायक को लेकर के बात राबड़ी देवी ने हमला बोला है, कहा है कि दस दस करोड़ में बेचा गया है, जो विधायक पार्टी छोड़ करके उनको जाना चाहिए, वो बेशर्म है, लेने वाले भी बेशर्म है।
देखिए, मैं बता दूं कि रोए रोपे पेड़ बबूल का आम कहां से हो। शुरुआत उन्होंने किया विधायकों के खरीद फरोख्त का। <clears throat> Bharatiya Janata party यह काम नहीं करती है, लेकिन विधायिका को कलंकित करना, अपमानित करना, विधायिका को बंधुआ मजदूर बना के रखना और सोने के चम्मच लेकर जन्म लेने वाले जो परिवारवादी, वंशवादी, भ्रष्टाचारी, जिस तरह के सदन के अंदर जिम्मेवारी का निर्वहन नहीं करना, ये सारे वातावरण आज विधायकों को कहीं न कहीं भयभीत कर रहा है। उसे महसूस हो रहा है कि उस डूबते हुए नाव पर बैठे रहने से हम लोग डूब जाएंगे, हम सुरक्षित स्थान वो लोग खोज रहे हैं। तो ये विधायिका कोई बंधुआ मजदूर के तरह बांध के आप रख नहीं सकते हैं। और रह गई कि शुरुआत तो आपने किया, नौता दिया, तो आप ही का विधायक आपको विजय करा रहा है, इसमें मेरी भूमिका कहाँ है? अरे हमने कुछ किए रहता तब ना। जो लोग ये मानसिकता और नेता प्रतिपक्ष को सदन में रहनी चाहिए, अब ये सच नहीं है क्या कि मालिक गया घर जन्नत हर? जब नेता गायब है, नेता फेस करने के लिए तैयार नहीं है, तो उसका विधायक कहाँ कहाँ भाग के जा रहा है, ये तो उस नेता को देखना चाहिए। और उसके नेतृत्व को लोग नहीं स्वीकार रहा है तो उसको पद त्याग देना चाहिए। हमको अगर जो नेता प्रतिपक्ष विधानमंडल दल के नेता बनाया और हमारा विधायक हमसे भाग रहा है, तो हमारी नैतिक जिम्मेवारी है कि हमको जवाब देना।